हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, sushant Singh Rajput Murder Case में एक साल से ज़्यादा हो गया है, कोई भी कंक्लूजन पर CBI नहीं पहुंची है, ना कोई अपडेट है, ना सीबी, CBI का अपडेट है, ना ईडी का अपडेट है, केवल फैंस और sushant Singh Rajput के फैमिली मेम्बर्स का अपडेट है। दोस्तों फैंस डेली पूछ रहे हैं सोशल मीडिया पे कि भैया इंसाफ कब होगा, CBI कब हमें कंक्लूजन के बारे में बताएगी, कब हमें अपडेट देगी। दोस्तों एक साल में हमें इतना तो समझ आ चुका है कि sushant Singh Rajput में के केस में पॉलिटिक्स ज़रूर इन्वॉल्व है, जिसकी वजह से CBI कोई कंक्लूजन पे नहीं पहुंच रही है, ना कोई अपडेट दे रही है। इसमें पॉलिटिक्स तो इन्वॉल्व है। दोस्तों अब महाराष्ट्र के कांग्रेस के स्पोक पर्सन हैं Sachin Sawant, उन्होंने अपना मुंह खोला है। उन्होंने सीधा कहा है कि CBI जानबूझकर sushant Singh Rajput Murder Case पर चुप बैठी है। सीधा सीधी Sachin Sawant ने ये बात कही है कि CBI जानबूझकर sushant Singh Rajput केस में चुप बैठी है। बहुत बड़ी बात की है दोस्तों महाराष्ट्र के, अ, कांग्रेस के स्पोक पर्सन है Sachin Sawant. दोस्तों जो पूरी, अ, रिपोर्ट, जो पूरी खबर सामने आ रही है वो ये है कि, अ, स्टेट कांग्रेस स्पोक पर्सन है Sachin Sawant, उन्होंने कहा है कि एक साल से ज़्यादा का समय हो गया है, लैप्स हो गया है, पार हो चुका है, बट CBI की तरफ से कोई भी अपडेट नहीं है, ना कोई कंक्लूजन पर CBI पहुंची है। CBI जानबूझकर sushant Singh Rajput केस में साइलेंट बैठी है। बहुत बड़ी बात की है दोस्तों महाराष्ट्र कांग्रेस के स्पोक पर्सन Sachin Sawant ने। ये बता रहे कि म-, कि वन ईयर पास हो चुका है, बट CBI का कोई अपडेट ना कोई कंक्लूजन पे पहुंची है। चौदह महीने हो चुके हैं, तीन सौ से ज़्यादा दिन हो चुका है। आईएम्स, अ, आईएम्स का कोई रिपोर्ट का कोई भी हाथ पैर समझ में नहीं आ रहा। मर्डर एंग-, एंगल भी क्या रूल आउट कर दिया गया है। CBI डिलिबरेटली, ये वर्ड किया है दोस्तों उन्होंने यूज़, डिलिबरेटली यानी जानबूझकर साइलेंट बैठी है sushant Singh Rajput केस में। आ, दोस्तों, आ, उन, आ, Sachin Sawant ने पूछा है कि सीबी, उन्होंने CBI को बोला है कि आप डिक्लेयर करो कि क्या आपने प्रोग्रेस अभी तक किया है, आ, क्योंकि sushant Singh Rajput का जो मामला है ये कोई छोटा-मोटा मामला है नहीं, ये डेथ का मामला है और बहुत बड़े सेलिब्रिटी का मामला है जिसमें पूरी इंडिया, पूरे भारत, पूरा वर्ल्ड के लोग इसमें इमोशनली अटैच्ड हैं। तो CBI क्यों शांत बैठी है, क्यों अपडेट नहीं दे रही है? आ, आगे लिखते हैं, आगे वो बोलते हैं, is there any order of Narendra Modi government to deliberately keep such investigations in Maharashtra case, Maharashtra cases pending and inconclusive. बहुत बड़ी बात की है दोस्तों, सीधी बात इन्होंने, सीधे इन्होंने तंज महाराष्ट्र गवर्नमेंट पे किया कि क्या इनका इन्वॉल्वमेंट CBI के इन्वेस्टिगेशन में है? क्या ये जानबूझकर केसेस को पेंडिंग बना रहे हैं, कोई कंक्लूजन पे नहीं पहुंच रही है नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट? क्या पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो गया है? कौन प्रेशराइज, बहुत बड़ी बात की है दोस्तों, आ, उन्होंने कहा कि कौन प्रेशराइज कर रहा है CBI को अपडेट देने से या कोई कंक्लूजन पे पहुंचने से। बहुत बड़ी बात है। आगे जाके वो लिखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी आ, के लोगों ने ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट की इमेज को ख़राब करने की कोशिश की है। न्यूज़ चैनल्स पे उन्होंने ज़बरदस्ती sushant Singh Rajput के मर्डर के एंगल को दिखाया है ताकि महाराष्ट्र गवर्नमेंट गिर सके। बट इस पे अनफॉर्चुनेटली अगस्त 2020 में जब CBI को हैंडओवर हुआ, आज एक साल से ऊपर हो चुका है, कोई भी CBI का अपडेट है नहीं। तो CBI को तो अब अपडेट देना चाहिए, ये बात तो दोस्तों इन्होंने कही है। बट इसमें इसमें जो बड़ी बात महाराष्ट्र के स्पोक पर्सन ने कही है, दो चीज़ें कही हैं कि CBI डिलिबरेटली शांत है इसमें और कहीं ना कहीं शायद इसमें पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो चुका है, जिसके वजह से जिसकी वजह से कोई भी कंक्लूजन पे CBI नहीं पहुंच रही है, शायद CBI प्रेशर पे है। दोस्तों ये बहुत बड़ी बात महाराष्ट्र स्पोक पर्सन ने कही है। शायद इसका जवाब कहीं महाराष्ट्र के बीजेपी या बीजेपी सरकार दे या CBI दे इस रिपोर्ट के आने के बाद। दोस्तों अब तो देखने वाली बात है कि इस पे क्या अपटेक रहता है, पर जो भी अपडेट रहेगा मैं आपको देता रहूँगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट करके कमेंट करें।